नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में हम KVS PGT Hindi का प्रीवियस ईयर एग्जाम लेकर आए हैं। दोस्तों अगर आप भी अपनी परीक्षा में अच्छे अंक प्राप्त करना चाहते हैं तो आज की यह वीडियो आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होने वाली है। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो को शुरू करते हैं।
प्रश्न बयालीस, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? इसके ऑप्शन है अ साक्षात्कार समाचार पाने का महत्वपूर्ण माध्यम है, बी साक्षात्कार सूचना लेने का प्रामाणिक माध्यम नहीं है, सी साक्षात्कार सूचना लेने का विशिष्ट माध्यम है, डी साक्षात्कार आज की पत्रकारिता की महत्वपूर्ण जरूरत है। इसका सही उत्तर है साक्षात्कार सूचना लेने का प्रामाणिक माध्यम नहीं है। प्रश्न तैंतालीस, सरकारी कामकाज में किसी विस्तृत विवरण, विस्तृत आख्या, वक्तव्य, प्रतिवेदन, पत्र व्यवहार आदि के तथ्यों एवं निर्देशों के सुनियोजित संयोजन तथा प्रभावपूर्ण संक्षिप्त संकलन को क्या कहते हैं? इसके ऑप्शन है अ पल्लवन, बी संक्षेपण, सी प्रारूपण, डी प्रतिवेदन। इसका सही उत्तर है संक्षेपण। प्रश्न चवालीस, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व कहानी लेखन के लिए अनिवार्य नहीं है? इसके ऑप्शन है अ चरित्र, बी परिवेश, सी तुक, डी भाषा। इसका सही उत्तर है तुक। प्रश्न छियालीस, टेलीविजन लेखन के दृश्यांकन में किसकी भूमिका नहीं होती? इसके ऑप्शन है अ निर्देशक, बी निर्माता, सी कलाकार, डी कैमरामैन। इसका सही उत्तर है निर्माता। प्रश्न सैंतालीस, रसात्मक वाक्य ही काव्य है, काव्य की उपर्युक्त परिभाषा किस आचार्य ने दी है? इसके ऑप्शन है अ Bhamaha, B Mammata, C Kuntaka, D Vishwanath. इसका सही उत्तर है विश्वनाथ। प्रश्न अड़तालीस, टेलीविजन पटकथा के दृश्यांकन में दृश्य प्रबंध की तकनीकी व्यवस्था कौन करता है? इसके ऑप्शन है अ निर्माता निर्देशक, बी निर्माण सहायक, सी रूप सज्जाकार, डी अभिकल्पकार। इसका सही उत्तर है अभिकल्पकार। प्रश्न उनचास, निम्नलिखित में से कार्यालयी हिंदी का कौन सा प्रयोग क्षेत्र नहीं है? इसके ऑप्शन है अ अनुवाद, बी रचनात्मक लेखन, सी प्रतिवेदन, डी संक्षेपण। इसका सही उत्तर है रचनात्मक लेखन। प्रश्न पचास, वर्णों में संधि हो जाने से इसके ऑप्शन है अ नई वाक्य रचना होती है, बी नया स्वर बनता है, सी नया वर्ण प्रयुक्त होता है, डी नई ध्वनि बनती है। इसका सही उत्तर है नई ध्वनि बनती है। प्रश्न इक्यावन, सेवासन का प्रकाशन वर्ष है। इसके ऑप्शन है अ उन्नीस सौ सोलह ई, बी उन्नीस सौ अठारह ई, सी उन्नीस सौ बीस ई, डी उन्नीस सौ पंद्रह ई। इसका सही उत्तर है उन्नीस सौ अठारह ई। प्रश्न बावन, किस विकल्प में उत्पत्ति के आधार पर शब्दों के भेद दिए गए हैं? इसके ऑप्शन है अ उपसर्ग, प्रत्यय, संधि, समास, बी एकार्थी, अनेकार्थी, पर्याय, विलोम, सी तत्सम तद्भव, देशज, आगत, डी तत्सम, अर्धतत्सम, देशज, दीर्घ। इसका सही उत्तर है तत्सम तद्भव, देशज, आगत। प्रश्न तिरपन, रामचंद्र शुक्ल के अनुसार आदि गुरु ग्रंथ साहब में रैदास के कितने पद संग्रहित हैं? इसके ऑप्शन है अ पैंतीस, बी तीस, सी पैंतालीस, डी चालीस। इसका सही उत्तर है चालीस। प्रश्न चौवन, मोरा जोवना नवेलरा भयो है, कैसे गर दीनी कस मोरी मान, सूनी सेज डरावन लागे, विरहा अगिन मोही उस इस जाए। उपर्युक्त काव्य पंक्तियां किस कवि की है? इसके ऑप्शन है आ Amir Khusro, B Vidyapati, C Malik Mohammad Jaisi, D Kabir. इसका सही उत्तर है अमीर खुसरो। प्रश्न पचपन, तुम्हारी यह दंतुरित मुस्कान मृतक में भी डाल देगी जान, उपर्युक्त काव्य पंक्तियां किसकी है? इसके ऑप्शन है अ Subhadra Kumari Chauhan, B Harivansh Rai Bachchan, C Nagarjuna, D Trilochan. इसका सही उत्तर है नागार्जुन। प्रश्न छप्पन, गोरख जगायो जोग, भगती भगायो लोग किस कवि की है? इसके ऑप्शन है अ Kabir, B Tulsi, C Surdas, D Gorakhnath. इसका सही उत्तर है तुलसी। प्रश्न सत्तावन, रामचंद्र शुक्ल ने हिंदी साहित्य का आरंभ कब से माना है?
इसके ऑप्शन है आ संवत एक हजार, बी संवत एक हजार पचास, सी संवत एक हजार पचहत्तर, डी संवत एक हजार एक सौ। इसका सही उत्तर है संवत एक हजार पचास। प्रश्न अट्ठावन। चींटी से लेकर हाथी पर्यंत सभी पर कविता हो सकती है, यह कथन किस विद्वान का है? इसके ऑप्शन है आ Mahavir Prasad Dwivedi, B Ramchandra Shukla, C Maithili Sharan Gupt, D Balmukund Gupt. इसका सही उत्तर है महावीर प्रसाद द्विवेदी। प्रश्न उनसठ। गुप्तजी वास्तव में सामंजस्यवादी कवि हैं, प्रतिक्रिया का प्रदर्शन करने वाले अथवा मद में झूमने या झीमने मैथिली शरण गुप्त पर यह मंतव्य वाले कवि नहीं निम्नलिखित विचारकों में से किसका है? इसके ऑप्शन है अ Ramchandra Shukla, B Ramswaroop Chaturvedi, C Nagendra, D Ramdhari Singh Dinkar. इसका सही उत्तर है रामचंद्र शुक्ल। प्रश्न साठ। जब मन लागे राम सो तब अनत काहे को जाए, दादू पानी लून जो ऐसे रहे समाये। उपर्युक्त पंक्तियों का आशय है कि इसके ऑप्शन है आ मन राम के समान है, बी मन जब राम में लीन है तो अन्यत्र नहीं भटकेगा, सी पानी नमक के समान है, डी नमक पानी में लीन हो गया है। इसका सही उत्तर है मन जब राम में लीन है तो अन्यत्र नहीं भटकेगा। प्रश्न इकसठ। निम्नलिखित में से कौन स्वच्छंदतावादी आलोचक के रूप में प्रसिद्ध है? इसके ऑप्शन है अ Ramchandra Shukla, B Nand Dulare Vajpayee, C Hazari Prasad Dwivedi, D Ramvilas Sharma. इसका सही उत्तर है नंददुलारे वाजपेयी। प्रश्न बासठ। स्वस्ति श्री तुलसी कुल भूषण दूषण हरण गोसाई, बारहे बार प्रणाम करहु अब हरहु शोक समुदाय। प्रस्तुत काव्य पंक्तियां किसकी है? इसके ऑप्शन है A Tulsidas, B Swami Agradas, C Mirabai, D Swami Haridas. इसका सही उत्तर है मीराबाई। प्रश्न तिरसठ। निम्नलिखित में से कौन सा कथन पद्मावत के बारे में सही नहीं है?
इसके ऑप्शन है आ इसमें प्रेम के लोकधर्मी स्वरूप का चित्रण हुआ है, बी इसमें दोहा चौपाई की शैली अपनाई गई है, सी यह भारतीय लोक कथा पर आधारित प्रबंध काव्य है, डी पद्मावत की काव्य शैली प्रौढ़ और गंभीर नहीं है। इसका सही उत्तर है पद्मावत की काव्य शैली प्रौढ़ और गंभीर नहीं है। प्रश्न चौसठ, निम्नलिखित वाक्य में रिक्त स्थान की पूर्ति के लिए जो शब्द सबसे ठीक हो उसे चिह्नित कीजिए। ध्यानपूर्वक पढ़ने के बाद अनुच्छेद का सारांश लिखिए। इसके ऑप्शन है अ उपयुक्त, बी उपर्युक्त, सी उपरोक्त, डी उपरुक्त। इसका सही उत्तर है उपरोक्त। प्रश्न पैंसठ, चौपाई छंद के बारे में कौन सा कथन उपयुक्त है? इसके ऑप्शन है आ प्रत्येक चरण में सोलह मात्राएं, अंत में भगण नहीं। बी प्रत्येक चरण में अठारह मात्राएं, अंत में जगण और तगण। सी प्रत्येक चरण में सोलह मात्राएं, अंत में जगण और तगण। डी प्रत्येक चरण में अठारह मात्राएं, अंत में लघु और गुरु नहीं। इसका सही उत्तर है प्रत्येक चरण में सोलह मात्राएं, अंत में जगण और तगण। प्रश्न छियासठ, निम्नलिखित साहित्यकारों में से सबसे कम आयु किसकी रही? इसके ऑप्शन है अ Jaishankar Prasad, B Gajanan Madhav Muktibodh, C Premchand, D Bharatendu Harishchandra. इसका सही उत्तर है भारतेंदु हरिश्चंद्र। प्रश्न सड़सठ, अंग्रेजराज सुख साज सजे सब भारी, पै धन विदेश चली जात यह अति ख्वारी। इन पंक्तियों का मूल कथ्य निम्नलिखित में से कौन सा राजभक्ति और देशभक्ति में द्वंद्व है? इसके ऑप्शन है आ राजभक्ति और देशभक्ति में द्वंद्व, बी अंग्रेजों की खुशामद, सी स्थितियों से संतुष्टि, डी अधिक सुख सुविधा की कामना। इसका सही उत्तर है राजभक्ति और देशभक्ति में द्वंद्व। प्रश्न अड़सठ, जो हो मैंने आप कई बेर परिश्रम किया कि खड़ी बोली में कुछ कविता बनाऊं पर वह मेरे चित्तानुसार नहीं, यह कथन किसका है? इसके ऑप्शन है आ Ayodhya Singh Upadhyay Hariaudh, B Bharatendu Harishchandra, C Ayodhya Prasad Khatri, D Jagannathdas Ratnakar. इसका सही उत्तर है भारतेंदु हरिश्चंद्र। प्रश्न उनहत्तर, निम्नलिखित में से किसे खड़ीबोली हिंदी का पहला महाकाव्य माना जाता है?
इसके ऑप्शन है आ साकेत, बी प्रियप्रवास, सी लोकायतन, डी कामायनी। इसका सही उत्तर है प्रियप्रवास। प्रश्न सत्तर, अंधेर है दस्यु, फिर भी मैं तुमसे प्रेम करती हूँ, यह पंक्ति प्रसाद की किस कहानी से है? इसके ऑप्शन है अ आकाशदीप, बी पुरस्कार, सी गुंडा, डी सालवती। इसका सही उत्तर है आकाशदीप। प्रश्न इकहत्तर, गहना एक कनक में गहना इक महँ भाव न दूजा, कहन सुनन को दुई करी थापिन, इक निमाज इक पूजा। उपर्युक्त काव्यपंक्तियों के रचयिता है। इसके ऑप्शन है आ कबीर, सी रैदास, बी अमीर खुसरो, डी गुरु नानक। इसका सही उत्तर है कबीर। प्रश्न बहत्तर, हजारी प्रसाद द्विवेदी के किस उपन्यास को रैक्व आख्यान भी कहा गया है? इसके ऑप्शन है आ बाणभट्ट की आत्मकथा, बी चारुचंद्रलेख, सी पुनर्नवा, डी अनामदास का पोथा। इसका सही उत्तर है अनामदास का पोथा। प्रश्न तिहत्तर, कठगुलाब की रचनाकार है। इसके ऑप्शन है आ Manjul Bhagat, B Mridula Garg, C Mamta Kalia, D Mannu Bhandari. इसका सही उत्तर है मृदुला गर्ग। प्रश्न चौहत्तर, डॉ प्रशांत फणीश्वरनाथ रेणु की किस रचना का पात्र है? इसके ऑप्शन है आ परती परिकथा, बी कितने चौराहे, सी दीर्घतपा, डी मैला आंचल। इसका सही उत्तर है मैला आंचल। प्रश्न पचहत्तर, निम्नलिखित काव्य पंक्तियों में निहित रस की पहचान कीजिए। प्रच्छन्न रोग है प्रकट भोग, संयोग मात्र भावी वियोग हा। लोग में लीन लोग भूले हैं अपना अपरिणाम। ओ क्षणभंगुर भव राम राम। इसके ऑप्शन है अ शांत, बी श्रृंगार, सी करुण, डी भक्ति। इसका सही उत्तर है करुण। प्रश्न छिहत्तर, हिंदी साहित्य के आलोचनात्मक इतिहास के रचनाकार हैं। इसके ऑप्शन है आ Ramshankar Shukla Rasal, B Ganpatichandra Gupt, C Bachchan Singh, D Ramkumar Verma. इसका सही उत्तर है रामकुमार वर्मा। प्रश्न सतहत्तर, निबंध को गद्य का निकष किस आलोचक ने माना है?
इसके ऑप्शन है A Hazari Prasad Dwivedi, B Ramchandra Shukla, C Mahavir Prasad Dwivedi, D Shyamsundar Das. इसका सही उत्तर है रामचंद्र शुक्ल। प्रश्न अठहत्तर। सुनकर क्या तुम भला करोगे, मेरी भोली आत्मकथा अभी समय भी नहीं, थकी सोई है मेरी मौन व्यथा। उपर्युक्त काव्यपंक्तियां निम्नलिखित में से किसके द्वारा रचित है? इसके ऑप्शन है A Jaishankar Prasad, B Mahadevi Verma, C Narendra Sharma, D Suryakant Tripathi Nirala. इसका सही उत्तर है जयशंकर प्रसाद। प्रश्न उनासी। पुष्टिमार्ग का प्रवर्तन किसने किया था? इसके ऑप्शन है A Surdas, B Vallabhacharya, C Madhvacharya, D Ramanujacharya. इसका सही उत्तर है वल्लभाचार्य। प्रश्न अस्सी। मेरे चपल यौवन बाल, अचल अंचल में पड़ा सो, मचल कर मतसाल, ये काव्य पंक्तियां निम्नलिखित में से किसके द्वारा रचित है? इसके ऑप्शन है A Mahadevi Verma, B Maithilisharan Gupt, C Sumitranandan Pant, D Jaishankar Prasad. इसका सही उत्तर है मैथिलीशरण गुप्त।
दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना न भूलें। और दोस्तों इस वीडियो को लेकर आपके मन में कोई भी सवाल या फिर सुझाव है या फिर आपको किसी और टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। धन्यवाद।